तो hey guys welcome back to my channel the Shoaib show. तो आज फिर से मैं लेके आ चुका हूँ एक बड़े बजट में अपने ही बजट से ज़्यादा हगने वाली मूवी के बारे में, जिसका नाम है Kalank. यार ये वो मूवी है जिसको रोस्ट करने के लिए मुझे इसका नाम भी चेंज करने की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि ये तो पहले से ही Kalank है। इससे बुरा तो इसका नाम और मैं क्या ही दूँ। पर फिर भी अगर आपको कुछ कहना है तो इस मूवी को आप Kalank की जगह कमाल आर खान भी कह सकते हो, ये ज़्यादा इंसल्ट होगी मूवी की।
बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो यार। प्लीज भाई, मैं भाई समझ के बोल रहा हूँ दोस्तों, दिल से लगता है भाई, आप समझ ही सकते होंगे। मैं
यार करण जौहर से मैं बहुत नाराज़ था कि उसने खुद का नाम किस कारण से करण रखा, क्योंकि उसका नाम Kalank होना चाहिए था। पर मुझे ये देख के अच्छा लगा कि उसने अपनी मूवी का नाम तो कम से कम Kalank रखा। यार कौन ऐसा प्रोड्यूसर होता है जो पहले ही बता देता है कि ये मूवी नहीं बल्कि ये बॉलीवुड पे एक Kalank है।
मैं
इसकी स्टार कास्ट एक्टिंग के नाम पे Kalank है और इसकी स्टोरी भी Kalank है। यहाँ तक कि इसको थिएटर में देखने वाले लोगों के पता नहीं कितने दिन Kalank जैसे गुजरे होंगे।
मेरा तो इतना लाइफ खराब हो गया है, इतना लाइफ खराब हो गया है मेरा।
यार थिएटर में लोग जाते हैं ताकि वो मूवी देख के बाहर आए तो उनके चेहरे पे एक स्माइल हो। कोई बंदा सारा दिन काम करके रात को सोचता है कि चलो आज रात को थोड़ा माइंड फ्रेश करके आते हैं, एक मूवी देख लेते हैं, लेकिन क्या दर्द होगा उसका जो Kalank देखने चले जाते हैं। साला उनका माइंड फ्रेश होना तो दूर, अगले दिन काम पे ना जा सके ऐसी हालत हो जाती है उनकी, आंखों को कैंसर हो जाता है।
सही पकड़े हैं।
इस मूवी को जिसने भी देखा ना, सबका मन हुआ कि वो जोर जोर से तालियां बजाए।
क्या बोला तूने?
कि वो जोर जोर से तालियां बजाए।
मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का।
रुको जरा।
अरे सबका मन था कि वो जोर जोर से तालियां बजाए, लेकिन एक कंडीशन पे, उनके दोनों हाथों के बीच में करण जौहर का मुंह होना था।
क्या बढ़िया था गुरु।
यार इस मूवी को देखने वाला हर इंसान, चाहे वो बच्चा हो या बुजुर्ग, सबने इसको आउटस्टैंडिंग गालियां ही दी हैं। यार एक बार तो ये मूवी उस बच्चे को दिखाई जाए ना जो अभी तक बोलना भी ना सीखा हो, तो वो भी ये बोले।
चुप कर मादरचोद।
और यार अगर उस बच्चे को दिखाई जाए जिसके अभी तक दांत ना आए हो, तो वो वैम्पायर के दांत उधार लेके करण जौहर को काटने भागे। यार ये मूवी Kalank नहीं, ये बॉलीवुड पे लगा वो धब्बा है जिसको चाहे हेमा, रेखा, जया और सुषमा कितना भी निरमा लगा लगा के धो दे, ये साफ नहीं होगा।
सही पकड़े हैं।
यार बाहुबली के हिट होने के बाद करण ने सोचा कि मैं भी बाहुबली जैसी बड़ी मूवी बनाऊंगा,
तेरी औकात है, हैं? औकात है तेरी।
तो इसने बड़े बड़े सेट्स लगवा दिए और पूरा बाहुबली की कॉपी करने के लिए इसने एक बुल फाइट भी डाल दी। लेकिन अफसोस ये वीएफएक्स में पैसा नहीं डाल सका, क्योंकि सारा पैसा इसका सेट्स लगाने में पूरा हो गया था।
बेटा तुमसे ना हो पाएगा।
और इसी चक्कर में ये लोग स्क्रिप्ट लिखना भी भूल गए, ऐसे ही कुछ भी बना के पेल दिया इन्होंने।
शर्म करो, भगवान से डरो, भोसड़ी वालों, भगवान से डरो।
और वैसे भी इसकी स्टार कास्ट इतनी टैलेंटेड है कि उनको पता ही नहीं चलता कि ये स्क्रिप्ट लिखी है या नहीं लिखी है, क्योंकि जब ये मूवी आलिया के पास गई होगी तो उसको लगा होगा कि अरे ये स्क्रिप्ट तो बाहुबली थ्री की है।
इतना गलत कैसे हो सकता है भाई?
वरुण दी कैप्रियो को स्क्रिप्ट पढ़ के लगा होगा कि अरे ये तो गेम ऑफ थ्रोन्स की सस्ती कॉपी है, क्योंकि इसको तो दिल वाले भी इंसेप्शन जैसी लगती हैं।
तभी तुम्हारी इज्जत नहीं है बहन।
और रही बात Aditya Roy Kapoor और sonakshi sinha की, तो वो तो यार इसी बात से खुश होंगे कि चलो उनको मूवी तो मिली।
सही पकड़े हैं।
तो चलो देखते हैं आखिर इस मूवी में क्या है और करते हैं इस मूवी की थोड़ी
टपाटप टपाटप।
तो कहानी है बंटवारे के पहले की, जहाँ sonakshi sinha एक डॉक्टर के पास बैठी है और उसको कैंसर है।
इतनी खुशी, इतनी खुशी मुझे आज तक नहीं।
साला मूवी के शुरू में ही हमको इतनी खुशी देकर आगे हमारी गांड मारने वाले हैं ये लोग। तो sonakshi sinha टै बोलने वाली हैं एक दो साल के अंदर, तो वो बोलती हैं कि मेरे को मेरे पति के लिए कुछ करना है। अबे वो नहीं, उससे भी बहुत ज़्यादा करना है इसको।
मैं नहीं मानता।
तो देख भाई आगे देख। अब चाहे आप कितना भी आंड गांड पूरे ब्रह्मांड का जोर लगा के सोच लो, आप ये नहीं सोच पाओगे कि sonakshi sinha क्या करने वाली हैं। तो sonakshi sinha जाती है alia bhatt के पास, जो कि पतंग लूट रही हैं क्योंकि खरीदने के पैसे नहीं बचे इनके पास। अब ये बहुत सारी पतंग लूट के इकट्ठा कर रही है और मकर संक्रांति जाने के बाद ये उन्हें उड़ाएगी, क्योंकि तब कोई नहीं उड़ाएगा तो इसकी कोई काटेगा नहीं।
Seriously, what the fuck are you doing?
तो यार सोनाक्षी का प्लान होता है कि वो आलिया को एक साल के लिए अपने घर ले जाए और इसके मरने के बाद वो इसकी शादी अपने पति से करवा दे।
What the fuck is going on here?
यार कहाँ होता है ऐसा, मैंने तो कभी नहीं देखा। और चलो एक बार के लिए मैं मान भी लेता हूँ, मैं मैथ्स का स्टूडेंट हूँ, जल्दी मान जाता हूँ, तो मैं मान लेता हूँ। तो यार सोनाक्षी तू अपने पति को बोलना कि वो खुद की पसंद की कोई लड़की ढूंढे, लेकिन नहीं, ऐसा तुम नहीं करोगे। मरने के बाद भी उसके साथ खुद की पसंद की लड़की छोड़ के जाओगे। यार मानता हूँ कि इसका पति Aditya Roy Kapoor है, जो कि हर मूवी में बेवड़ा बताता है, इसका मतलब ये थोड़ी ना कि उसकी फीलिंग्स की गांड ही मार लो तुम लोग।
मारो हमको, मारो हमको, जिंदा मत छोड़ो सालो।
तो पहले तो alia bhatt बोलती हैं
निकल लौड़े,
पर फिर फैमिली के इमोशनल अत्याचार के बाद वो बोलती हैं कि मैं चलेगी तेरे साथ, लेकिन मैं पहले तेरे पति से शादी करूंगी फिर चलूंगी। अब गैस करो आगे क्या होगा।
I don't know.
आगे इन दोनों की शादी हो जाती है।
भाई पैसा हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता।
और Varun dhawan यहाँ पे अपनी गर्लफ्रेंड कियारा आडवाणी के साथ डांस कर रहा है। नहीं नहीं, इनकी शादी में नहीं, वो कहीं एक रोड पे डांस कर रहा है। और यही है Varun dhawan की एंट्री मूवी में। साला इसकी एंट्री में भी दम नहीं है। Aditya Roy Kapoor Alia Bhatt को बोलता है कि मानता हूँ हमारी शादी हुई है, लेकिन अपने बीच कुछ भी गुलू गुलू नहीं होएगा, क्योंकि मैं sonakshi sinha से ही प्यार करता हूँ, तो फक ऑफ। पर कमाल की बात यह है कि शादी में पास बैठने और अभी इतनी बात करने के बाद भी इन दोनों ने एक दूसरे को नहीं देखा है। इन दोनों को पता ही नहीं है कि इनके पति पत्नी दिखते कैसे हैं।
कोई सेंस है इस बात की?
या Varun dhawan जो कि तलवारें बनाता है और कुणाल खेमू इसको आके बोलता है कि बंटवारा चाहिए हमको। अब यहाँ ये तीनों सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए लंच कर रहे हैं और Sanjay Dutt Aditya Roy Kapoor का पापा हैं और ये न्यूज़पेपर प्रिंट करते हैं। तो संजू बाबा इसको बोलता है कि बेटा गंडिया तोड़ ली जाएगी तुम्हारी, यार पेपर में अंड संड गांड लंड छापना बंद करो।
बंद करो हाथ जोड़ के मैं।
यहाँ alia bhatt बोलती हैं कि हम घर में अकेले बोर होते हैं, घर में वाईफाई लगाओ, हमको the shoaib show की वीडियोस देखनी है।
कुछ भी
नहीं नहीं ऐसा नहीं बोलती, पर यार अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है ना तो लाइक करना और कमेंट में मुझे बता देना, और subscribe तो करना ही है।
अभी के अभी।
तो आलिया बोलती है कि हमका जॉब करनी है और संगीत भी सीखना है, वो भी वहाँ से जो जगह बहुत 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 ही ज़्यादा बदनाम है, क्योंकि मूवी ठंडी चल रही है, मूवी में थोड़ा चूतियापा बिखेरना है। तो ये बोलती हैं कि
उस जगह का सिर्फ नाम लेने से ही लोगों के नाम खराब हो जाते हैं।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
अबे यार हीरा मंडी का नाम लेने से सिर्फ नाम बदनाम होता है, लेकिन तुम्हारी मूवी देखने से जिंदगी बदनाम हो गई, उसका क्या। तो सब लोग alia bhatt को मना करते हैं क्योंकि हीरा मंडी जगह उनके घर वालों के
परंपरा प्रतिष्ठा, अनुशासन।
खिलाफ हैं, पर Alia Bhatt जिद्दी हैं, वो छत पे चढ़ जाती हैं और हमको याद दिलाती हैं कि ये जो तुम मूवी देख रहे हो ना, तुम्हारा भी हाल ऐसा ही होने वाला है। तो अब इसको जॉब मिल जाती है, वो भी बिना इंटरव्यू के, क्योंकि इसको जॉब अपने ही पति की कंपनी में मिलती है। और यहाँ इसका पति सबके सामने इसको पूछता है कि और ये बोलती हैं कि मैं उनकी पत्नी।
और आप कौन?
को पैसा बर्बाद बहन चोद।
मतलब इन दोनों को अभी तक नहीं पता कि ये दोनों दिखते कैसे हैं। यार क्या उखाड़ लिया, क्या उखाड़ लिया तुमने ऐसी शादी करके। और अब ये जाती है माधुरी के पास, जो पहले एक कोठा और अब एक म्यूजिक एकेडमी चलाती हैं। और यहाँ इन दोनों का म्यूजिक कंपटीशन होता है, जिससे माधुरी इंप्रेस हो जाती हैं। पर वो उसे बोलती हैं कि आज हमने हमारे कान सही से धोए नहीं हैं,
पागल औरत, तुझे अक्कल है? तू क्या बोल रही है?
हमको डॉक्टर नैने के पास जाना है ताकि वो कान से कचरा निकाल सके। तो तू एक काम कर, कल वापस आना और हमको यही गाना फिर से सुनाना। अगर तब हमको तेरा गाना पसंद आया तो ही हम तुझे सिखाएंगे। और सुन, फीस एडवांस लेंगे क्योंकि ये मूवी रिलीज होने के बाद बर्बाद होने वाले हैं हम।
सही पकड़े हैं।
और जाते हुए इसे Varun dhawan मिलता है, जो कि इसको छेड़ने लगता है और बिना पूछे इसको अपना नाम बताता है,
जफर।
तो आलिया के दिमाग में ये आता है।
कुछ पूछा? पूछा मैंने कुछ?
अब आलिया एक ही बार में हीरा मंडी जाकर इतनी इंप्रेस हो जाती है कि वो बोलती हैं कि उसको यहाँ के लोगों के ऊपर एक आर्टिकल लिखना है, क्योंकि हीरा मंडी के लोग यार एक बार देखते ही छेड़ते बहुत अच्छा है।
ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।
तो ये जाती है उस कारखाने में जहाँ Varun dhawan काम करता है और वो इसके साथ फिर से चिंदगिरी करता है और बोलता है कि देख, तेरे को शादी में वैसे भी कुछ नहीं मिला, अगर तू चाहे तो मैं तेरे साथ
टपाटप टपाटप।
ये कोई रंडी खाना है, ये कोई रंडी खाना है।
और ये कुणाल खेमू के पास जाती है कि मुझे तेरा इंटरव्यू लेना है, और कुणाल खेमू इसको बोलता है कि फक ऑफ। तो ये देख वरुण दी कैप्रियो का दिमाग चलता है और वो सोचता है कि ये तो साला अच्छा मौका है, इस पे हम चौका जरूर मारेगा। तो वो बोलता है कि मैं देगा रे तेरे को इंटरव्यू, पर उससे पहले चलो थोड़ा घूम लेते हैं। तो ये सबसे पहले Varun dhawan की बुल फाइट देखने जाते हैं, जो कि इतनी नकली होती है कि अंधे को भी पता चल जाए।
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई, क्या तकलीफ है इनको?
नहीं नहीं यार, इनको क्या लगा कि ये बाहुबली हैं और ये वरुण दी कैप्रियो अब वरुण दी भल्लाल देव बन चुका है। अब ये सस्ते बाहुबली बनाने चले थे, इसीलिए सस्ती कमाई की है इस मूवी ने। और अब ये Varun dhawan के साथ हर जगह घूमती हैं और यहाँ सॉन्ग भी चल रहा है कि Kalank नहीं टॉर्चर है ये मूवी पिया, भाग जा थिएटर से लवड़े नहीं तो आंख खुलेगी हॉस्पिटल में पिया। और Alia Bhatt Varun dhawan के साथ खाने में, थिएटर में हर जगह घूमती हैं और थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा नॉलेज लेती है हीरा मंडी के बारे में, इसीलिए इसका आर्टिकल रिजेक्ट हो जाता है। होना ही था, ये तो सारा ध्यान घूमने फिरने में था तुम्हारा, यहाँ भी लगा लेती थोड़ा ध्यान तो रिजेक्ट नहीं होता तेरा आर्टिकल। और इसीलिए मैं बोला था कि आर्टिकल लिखने पे ध्यान दो।
लेकिन नहीं, तुम्हारी गांड में चनूने चनूने काट रहे हैं।
और यहाँ आता है एक प्लॉट ट्विस्ट, Varun dhawan तो माधुरी और Sanjay Dutt का बेटा है जो कि अपने जवानी के जोश में बच्चा पैदा कर देते हैं। मतलब यार ये क्या हो रहा है?
What the fuck is going on here?
सालो तुमने मूवी में पाँच छह लोगों को लिया है तो पाँच छह लोगों में ही पचास साठ रिश्ते बनवा दिए तुमने। सालो अगर इतने सारे रिश्ते बनवाने थे ना तो पूरा मोहल्ला ही कास्ट कर लेते मूवी में, पाँच छह से क्या होना था। और यार अब समझ आया कि ये Varun dhawan मूवी में फकबॉय क्यों बताया है, आखिर बेटा किसका है।
308 तक याद है।
और यहाँ Varun dhawan बोलता है कि Sanjay Dutt ने सारी दौलत Aditya Roy Kapoor को दे दी, अब हम भी उससे बदला लेंगे, लेकिन अब हमको दौलत नहीं चाहिए, अब हमको संजू बाबा की बहू यानी कि Alia Bhatt मांगता है।
ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।
साले अकल के दुश्मन सोच, Aditya Roy Kapoor तेरा भाई है तो Alia Bhatt हुई तेरी भाभी, और तू भाभी के साथ ही सस्ते से सस्ता गेम ऑफ थ्रोन्स चल रहा है यहाँ पे। अब यहाँ Varun dhawan कियारा आडवाणी के साथ लगा हुआ है। मैं तो भूल ही गया था कि अभी तक एक और रिश्ता है इसमें। सालो ये क्या बवासीर है। पर यार Varun dhawan को याद आ रही है अपनी भाभी की, लगता है इसको अपनी भाभी से प्यार हो गया है। क्या करे पापा पे जो गया है।
308 तक याद है।
यहाँ Aditya Roy Kapoor की दुश्मनी बढ़ती जा रही है वहाँ के मुस्लिम समाज से, और आलिया वरुण को जाके बोलती है कि मैं शादीशुदा है, तेरी भाभी है, और साले अगली बार अगर तूने मुझे छेड़ा ना तो चलेगा, क्योंकि मेरे को भी मजा आता है।
ओ आतिशबाजी लोड़ू, तू क्या बोल रही है?
What the fuck is going on here?
मैं तेरे से प्यार करती हैं। और वहाँ Sonakshi Sinha टपक जाती हैं, जहाँ इसकी चिता जलाने सिर्फ दो लोग आए हैं। क्या मतलब यार, शहर के इतने बड़े आदमी हो तुम और तुम्हारे साथ कोई नहीं आया।
धिक्कार है हम पर।
पर यार तुम दो ही आए तो चिता को यहाँ तक लाए कैसे हो तुम लोग?
I don't know.
अब यहाँ Aditya Roy Kapoor एक तो Sonakshi Sinha के जाने से दुखी है, ऊपर से इसकी दुश्मनी बढ़ती जा रही है, इसलिए ये लोग अब शहर छोड़ के जाने का सोच रहे हैं। और फाइनली Aditya Roy Kapoor वो करता है जिस काम के लिए इसको हर मूवी में लिया जाता है, बाटली पीने का। और यहाँ Varun dhawan भी आ जाता है और वो अपने भाई से इतने सालों बाद मिलने पे वो एक सवाल पूछता है जो कि शायद दुनिया में कोई भी किसी से नहीं पूछता होगा, इसीलिए इस मूवी का राइटर चूतिया है। तो Varun dhawan Aditya Roy Kapoor से पूछता है कि
तो कितनी औरतों के साथ सोया?
चूतिया साला कुछ भी बोलता है मादर चोत।
ये कोई रंडी खा रहा है?
साले हर जगह ठरकीपन। और Aditya Roy Kapoor बोलता है कि मैं तो सिर्फ एक के साथ ही, और Varun dhawan से बोलता है कि तू बता तू कितनी के साथ सोया है, तो वो बोलता है कि
उतनी गिनती नहीं आती है मुझे।
बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा साल।
सालो कम से कम मूवी में तो खुद को पढ़ा लिखा एटलीस्ट गिनती आए उतना इंटेलिजेंट बता दो यार। और यार ये पॉसिबल भी कैसे होगा जिसकी मूवी में स्टूडेंट्स पढ़ाई कम और नाच गाना ज़्यादा करते हैं, वो क्या गिनती सीखेंगे? लेंगे लेंगे थर्टी टू, मेरा मतलब है फोर्टी टू, यानी कि स्टूडेंट ऑफ द ईयर टू का भी नंबर लेंगे।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
और अब Varun dhawan इसको कृति सेनन का आइटम सॉन्ग दिखाने लेके जाता है कि अपने पापा एक ही हैं, वही तीन सौ आठ वाले।
308 तक याद है।
और तू एक के साथ ही सोया है।
छे,
धिक्कार है हम पर।
अब Sanjay Dutt अपनी मेड से सब पता कर लेता है आलिया और वरुण के बारे में और जाता है अपनी एक्स के पास और बोलता है कि अपने बेटे को बोल अपनी भाभी से दूर रहे। तभी वहाँ Varun dhawan आ जाता है और बोलता है कि भाभी तो मेरी है,
ए हे रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।
और ये दोनों लड़ने लग जाते हैं। तो संजू बाबा इसे साले बाप का गला दबाता है। अब माधुरी जाकर सारी उल्टी कर देती है आलिया के सामने और Sanjay Dutt सारी उल्टी कर देता है Aditya Roy Kapoor के सामने। और Aditya Roy Kapoor जिसका ईगो Varun dhawan ने ये बोल के हर्ट किया होता है कि सिर्फ एक के साथ सोया है तो, तो वो सोचता है कि चलो एक का डबल करते हैं और Varun dhawan की गांड पर्पल करते हैं। यार क्या करूँ, रेड या लाल में राइमिंग नहीं बैठ रही थी तो पर्पल बोला। साला ये मैं क्या बोल रहा हूँ यार, मुझे पता नहीं क्या हो गया ये मूवी देख के। तो अब Aditya Roy Kapoor और Alia Bhatt करते हैं।
टपा टप टप।
What the fuck is going on here?
यार सब कुछ हो रहा है इस मूवी में, बस ये मूवी खत्म ही नहीं हो रही है।
तो चलेगा।
तो वरुण का जब ये पता चल रहा है कि वहाँ पे इन दोनों का टपाटप हो रहा है तो वो भाग के आता है।
एक का डबल, तू भी एक का डबल करता है क्यों भाई?
साले अब क्या मतलब, खुद ही छेड़ रहा था ना उसको कि बस एक के साथ एक के साथ ले, अब उसने दो के साथ कर लिया। जलीना अब तेरी और कर दूसरों की गांड में उंगली, इसीलिए बोलता हूँ दूसरों की गांड में उंगली नहीं करनी, खुद की उंगली गंदी होती है।
सही पकड़े हैं।
और अब ये जाता है अपनी माँ के पास और ये यहाँ भी अपनी माँ का गला दबाता है। साले संस्कार नाम की कोई चीज है कि नहीं तुझमें? माँ बाप से मिलते ही उनके पैर की जगह उनका गला दबा देता है। भाई से मिलता है तो बोलता है कि कितनी के साथ सोया है और भाभी को तो सेट ही कर रहा है।
What the fuck is going on here?
मतलब क्या हो रहा है इस मूवी में यार? गला दबाना ही है तो इस मूवी का दबा, इसे खत्म कर यहाँ पे। पर अचानक से यहाँ माँ और बेटे के बीच सारे गिले शिकवे दूर हो जाते हैं और यहाँ पेपर में पार्टीशन को लेकर कुछ छप जाता है तो वहाँ पे हो जाते हैं दंगे। वहाँ आलिया अपने और वरुण के बारे में सारी उल्टी कर देती है आदित्य के सामने और वो बोलता है कि ओके चलता है। साले तो मूवी में है ही क्यों, कभी तो किसी बात पे रिएक्ट कर।
कौन है ये लोग, कहां से आते हैं ये?
अब वरुण आलिया के पास आता है और ये दोनों अपने प्यार का रंडी रोना करते हैं इधर। पर यहाँ दंगे हो रहे हैं तो ये तीनों भाग जाते हैं माधुरी के पास। पर माधुरी बोलती है कि ये जगह सेफ नहीं है तुम्हारे लिए, तुम यहाँ से निकल लो। तो ये तीनों स्टेशन आ जाते हैं जहाँ कुणाल खेमू भी हैं और एक ट्रेन भी खड़ी है, लेकिन उसमें भीड़ है, ऊपर से दंगे हो रहे हैं। फिर भी ये चूतिए सीधा सीधा ट्रेन में चढ़ने की जगह डीडीएलजे का सीन करते हैं। पर इसमें अमरीश पुरी तो है नहीं जो ये बोलेगा कि जा सिमरन जा, इसमें तो कुणाल खेमू है जिसका माथा घुमा हुआ है कि ये कौन सी चूतिया मूवी कर दी मैंने। तो वो Varun dhawan की गांड में, सॉरी पीठ में, उस कैमरा एंगल से मुझे दिखा नहीं सही में, तो वो Varun dhawan की पीठ में खंजर घोंप देता है और Varun dhawan टै बोल जाता है।
खत्म।
और अब ये कहीं दूसरी जगह आ जाते हैं जहाँ ये अपनी मैरिज को फिक्स करने में लगे हुए हैं। Aditya Roy Kapoor सोनाक्षी की याद में और Alia Bhatt Varun dhawan की याद में।
ये क्या है?
ये तो टट्टी है।
मतलब यार क्या था, मतलब यार सच्ची क्या था ये। और यार अभी तक इनकी हिम्मत देखो, लास्ट में ये ऐसा भी पूछ रहे हैं,
आपने इस कहानी में क्या देखा, Kalank या मोहब्बत?
चुप, बिल्कुल चुप।
हिम्मत कैसे हुई तेरी मुंह खोलने की?
अबे मैं जिंदा हूँ वही बड़ी बात है। क्या दिखा सालों 2021 की पहली मूवी, ये देख के मेरी ज़िंदगी पे Kalank लग चुका है। और यार इस मूवी में कहीं भी मुझे इक्स नहीं दिखा है, बस चूतियापा दिखा है, चूतियापा। और ये मूवी देखते टाइम मेरे दिमाग में बस यही चल रहा था,
क्योंकि मैं चूतिया हूँ, मेरा दिमाग चूतिया है।
लेकिन आपको हंसाने के लिए मैंने ये मूवी पूरी देखी। तो यार आप भी अब लाइक करना, शेयर करना इस वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।